पहला सवाल, क्या court marriage का पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन किया जा सकता है? जवाब है, नहीं। रजिस्ट्रेशन के लिए मैरिज ऑफिसर के सामने खुद उपस्थित होना अनिवार्य है। शादी का रजिस्ट्रेशन तभी संभव है। सवाल दूसरा, क्या court marriage के लिए माता पिता की मंजूरी जरूरी है? इस सवाल का जवाब भी ना है। बशर्ते आप बालिग हों और court marriage के लिए निर्धारित नियमों का पालन किया गया है। सवाल नंबर तीन, court marriage के लिए डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है। हाँ, अगर आप court marriage करना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स चाहिए। उसमें में महाराष्ट्र में डॉट और पहचान प्रमाण, लड़का व लड़की दोनों को अपनी उम्र, एज और पहचान का प्रमाण, आइडेंटिटी प्रूफ पत्र देना पड़ेगा, जिनमें जन्म प्रमाण पत्र, स्कूल छोड़ने का पत्र, पासपोर्ट जैसे डॉक्यूमेंट्स शामिल होते हैं। घर के पते का प्रमाण, जोड़े को अपने रहने के आवासीय पते, रेजिडेंशियल एड्रेस का प्रमाण देना होता है, जैसे बिजली बिल, आधार कार्ड, पासपोर्ट आदि। पासपोर्ट आकार के फोटो, लड़का व लड़की दोनों के अपने हाल ही के नए पासपोर्ट साइज के फोटो की आवश्यकता होती है, जिनको पंजीकरण फॉर्म, रजिस्ट्रेशन फॉर्म व marriage certificate पर लगाया जाता है। शपथ पत्र, जोड़ों को अपनी आयु, वैवाहिक स्थिति, अविवाहित, तलाकशुदा या विधवा और शादी के लिए सहमति की घोषणा, अनाउंसमेंट करने वाले शपथ पत्र, एफिडेविट जमा करने होते हैं। अनापत्ति प्रमाण पत्र, एनओसी, यदि लड़का या लड़की में से कोई भी पहले से विवाहित था तो उनके पिछली मैरिज के खत्म होने यानी तलाक को बताने के लिए अनापत्ति प्रमाण पत्र की जरूरत पड़ती है। गवाह, court marriage के समय तीन गवाहों, विटनेस की आवश्यकता होती है, जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। विवाह पंजीकरण फॉर्म, लड़का व लड़की दोनों को पंजीकरण कार्यालय, मैरिज रजिस्ट्रेशन ऑफिस द्वारा दिया गया विवाह पंजीकरण फॉर्म, मैरिज रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना होता है, जिसमें नाम, पता, व्यवसाय व गवाहों की जानकारी शामिल होती है। विवाह पंजीकरण शुल्क, court marriage प्रक्रिया में एक मामूली शुल्क, फीस देना होता है, जो अलग-अलग राज्य में विभिन्न है। चौथा सवाल, court marriage के बाद marriage certificate क्यों जरूरी होता है? भारत में court marriage प्रक्रिया में marriage certificate प्राप्त करना एक महत्वपूर्ण कदम है।
इसलिए हमारे द्वारा यहाँ कुछ कारण बताए गए हैं कि शादी का प्रमाण पत्र क्यों महत्वपूर्ण है। यह एक ऐसा कानूनी दस्तावेज, लीगल डॉक्यूमेंट होता है जो विवाह को आधिकारिक या कानूनी रूप से मान्यता देता है। इस प्रमाण पत्र में शादी से जुड़ी बहुत सारी आवश्यक जानकारी शामिल होती है, जिनमें पति पत्नी का नाम, शादी की तिथि, विवाह होने का स्थान आदि। शादी से जुड़े विभिन्न लीगल राइट्स और फायदों का लाभ उठाने के लिए भी इस सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है, जिनमें विरासत की संपत्ति का अधिकार, वीजा लगवाने व अन्य कानूनी लाभ मिलते हैं। किसी भी आधिकारिक रिकॉर्ड, ऑफिशियल रिकॉर्ड में वैवाहिक स्थिति को बदलने के लिए भी यह सर्टिफिकेट महत्वपूर्ण होता है, जैसे पहचान दस्तावेज, बैंक खातों में बीमा पॉलिसी और अन्य महत्वपूर्ण रिकॉर्ड को अपडेट करना शामिल है। किसी भी कानूनी विवाद, लीगल डिस्प्यूट या कार्यवाही के मामले में भी यह सर्टिफिकेट आपके पति व पत्नी के लिए बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है।